मठ्रियां तो आपने बहुत बार बनाई होंगी, बहुत बार ट्राई की होंगी, पर एक बार इस तरह से बना कर देखिए आपको बहुत पसंद आएगी, एक दम खस्ता और करारी, ना तो हम बेकिंग सोडा का इस्तमाल करेंगे और ना ही बेकिंग पाउडर का, फिर भी ये बहुत ही अच्छी और खस्ता करारी बनेगी, सबसे अच्छी बात है कि इसे आप महिनों तक स्टोर करके भी रख सकते हैं, तो चलिए देख लेते हैं इसे कैसे बनाते हैं, खस्ता करारी करवा चौध की मीठी मठरी बनाने के लिए मैं ले रही हूँ, दो कप मैधा, ये मे दालेंगे दो चम्मच पाउडर शुगर, दो बड़े चम्मच पाउडर शुगर डालें ताकि मठरियां अंदर तक मीठी रहें, और ये देखिए, अब इसमें डालना है घी, तो घी मैं डाल रही हूँ लगबग 1 फोर्थ कप, यानि 2 कप मैधा में मैंने 1 फोर्थ कप घी डाला है, अब इसे अच्छे से हमें मिक्स करना है, तो हाथों से बढ़िया से मसल करके इसे मिक्स करिए, ताकि सारे आटे में अच्छे से कवर हो जाए, और बजा हुआ घी भी हम इसमें मिक्स कर लेंगे, तो मोयम हमें अच्छे से लगाना है, ताकि अंदर तक हमारी जो म मुठी बांद करके देखिए और ये बढ़िया से मुठी बन रही है यानि आपने मौइम बढ़िया से डाला है तो अब हमें क्या करना है थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालना है और एक टाइड डो बना करके त्यार करना है तो बस थोड़ा-थोड़ा पानी डालते जाए औ इस तरह से ना तो baking powder का इस्तमाल करेंगे ना ही baking soda का बहुत ही खस्ता और करारी बनेंगी तो थोड़ा थोड़ा पानी डालते जाएए और एक tight सा dough लगा करके हम तयार कर लेंगे ये देखिए बढ़ियां से मसल करके और आपको tight dough लगा करके तयार करना है अब हम क्या करेंगे इसे ढख करके 10 मिनट के लिए rest पे छोड़ना है जादा दिर के लिए नहीं रखना है सिर्फ 10 मिनट हम रखेंगे और देखिए मैं इसका texture दिखाती हूँ इस तरह का होना चाहिए देखिए इस तरह से मतलब बहुत जादा mix नहीं करना है इसे बस इसी तरह से इसे बना कर त इसे और इसे divide कर दूंगी मैं 3 portion में तीन भागों में इसे बाट लेना है उसके बाद इसे अच्छे से चिकना कर लीजे इस तरह से और अब हमें इसे बेलना है तो चकले पे थोड़ा सा घी लगा लीजे ताकि बेलने में आसानी हो और बेलन में भी हम थोड़ा सा लगा ले बेलना है और थिकनेस हमें थोड़ी सी मोटी ही रखनी है मतलब बहुत पतला नहीं बेलना है थोड़ा मोटा रखना है देखिए मैं आपको दिखलाती हूं इस तरह से बेल लीजे और कोई भी आटा वगेरा लगाने की जरुवत नहीं है बस थोड़ा सा घी या ओयल लगा लीजे और यह आसानी से बिलकर त्यार हो जाती है और देखिए थिकनेस रखनी है आपको इतनी मोटी आपको बनानी है और यह ग्लास से मैं कट कर लूँगी आप कोई भी कटोरी या जिस साइज का आपको बनाना हो उस साइज का इससे कट कर सकते हैं आप चाहें तो छोटी जितना बड़ा आपको बना कर त्यार करना है आप अपने कॉडिंग बना सकते हैं देखिए इस तरह से देखिए इतना मोटा आपको रखना है बहुत ज्यादा पतला नहीं करना है और अब मैं बनाऊंगी इसमें एक डिजाइन जिससे यह और भी खुशूरत लगेंगी दे देखिए इस तरह से देखिए ऐसे पिंच कर लें इसे ना फ्लावर का शेप आ जाएगा और बहुत ही बढ़िया लगता है यह डिजाइन अगर आपके पास कोई दूसरा डिजाइन हो तो आप उस तरह से भी बना सकते हैं देखिए आप किस तरह से बनाती हैं हमें कमेंट क करके जरूर बताईएगा इस तरह से आपको पिंच कर लेना आप देखिए यह कितना खुबसूरत लग रहा है ना देखिए इसी तरह से हमें सारे बना कर त्यार कर लेने हैं और यह जो बीच का पार्ट है ना इसे फोर्क से या नाइफ की हेल्प से हम प्रिक कर लेंगे ता देखने में काफी खुबसूरत लगती है जब यह बन कर त्यार होती है देखिए इस तरह से तो चलिए हम अब नेक्स्ट प्रोसेस करेंगे तो अब बारी है मठ्रियों को तलने की यहां मैं ओयल गरम कर रही हूं ओयल की जगा घी का भी इस्तमाल कर सकते हैं और तेल को रख के मठ्रियों को इसमें डालते जाएं और इसे हमें बढ़िया से तलना है जब तक कि यह गोल्डेन ब्राउन कलर का ना हो जाएं तो शुरू में मठ्रियों को बिल्कुल भी डिस्टरब मत कीजिए और जब यह खुद से उपर आ जाएं तेल के उपर आ जाएं तब सावधा का कलर आ जाने के बाद हमें मठ्रियों को सावधानी से बाहर निकाल लेना है तो एकदम गोल्डेन ब्राउन होने तक हमें इसे तलना है फ्लेम को रखना है low to medium पे और एक बार में जितनी मठ्रियां आप तल सकते हैं, इसमें तल सकते हैं, तो चलिए इन्हें हम बाहर निकाल लेते हैं, और इस तरह से सारी मठ्रियों को आपको fry कर लेना है, तो इन छोटी-छोटी बातों का ध्यान रखेंगे न, तो आपकी मठ्रियां भी बहुत ही अच्छी बनेगी, एकदम खसा बनेगी, देखे, अब हम दूसरा बैच भी इसी तरह से डाल देंगे, और उसे भी तल कर तयार कर लेंगे, और देखे, यह एकदम विस्किट की तरह लग रही हैं, तो चलिए, अब हम चाश्नी बना कर तयार कर लेते हैं, तो यहां मैं ले रही हूं 1 कप चीनी, यानि 2 कप मैदा, अ आधा कप पानी यानि चीनी का हाफ पानी आपको लेना है और अच्छे फ्लेवर के लिए दो तीन इलाइची कूट करके डालिए और चाशनी आपको बनानी है एक तार वाली यानि थोड़ी गाड़ी चाशनी बनानी है तो देखे इस तरह से चेक कर सकते हैं एक प्लेट में थोड़ा सा डाली है सुगर सिरप और इसे थोड़ा ठंडा कर लीजे और इस तरह से छू करके देखिए तो ये काफी गाढ़ा लगेगा देखिए इस तरह से ये जमने की consistency में आ गया है और दूसरा तरीका ये है कि हाथों से इस तरह से करके देखिए इसमें एक तार बन रही है तो आपको एक तार की चाषणी बनानी है तो चलिये सुगर सिरफ तो बनकर हो गया है तयार और अब क्या करना है फ्लेम को कर दीजे बन और इसमें एक एक करके हम मठ्रियां डालते जाएंगे और दोनों तरफ से अच्छे से कोट करते जाना है और इसी तरह से चास्नी में डुगो करके सारी मठ्रियों को हम निकालते जाएंगे देखिए इस तरह से दोनों तरफ से इसे कोट कर लीजे और इसे निकाल लीजे आप चाहें तो बड़े पैन में भी चाशनी बना सकते हैं जिससे होगा ये कि सारी मठ्रियां आप एक साथ डाल सकते हैं मेरा पैन ये थोड़ा छोटा है तो मैं थोड़ा थोड़ा करके डाल रही हूँ इसी तरह से शुगर सिरप में डुगोते जाए और सारी मठ्रियों को बाहर निकाल के रखते जाए देखिए इस तरह से ठंडा होने के बाद ये और भी खस्ता और करारी हो जाएंगी और स्टोर करने के लिए इसे बिल्कुल ठंडा कर लीजे फिर इसे स्टोर कीजे और ये मह पैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिए लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए तो मिलते हैं नेक्स्ट एक्साइटिंग वीडियो पे तिल देन थैंक्स पोर वाचिंग बाबाई एंड टेक क्यार